आ रही है पश्चिम बंगाल से। यहाँ के जलपाईगुड़ी में हुए ट्रेन हादसे में मृतकों की संख्या बढ़कर आठ हो गई है। हादसे में बयालीस लोग घायल बताए जा रहे हैं, जिन्हें इलाज के लिए अलग अलग अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। कल शाम पांच बजे के आसपास बीकानेर से गुवाहाटी जा रही ट्रेन के सभी डिब्बे पटरी से उतर गए, लेकिन गनीमत रही कि जिस वक्त यह हादसा हुआ उस वक्त रफ्तार 50 किलोमीटर प्रति घंटा के करीब की बताई जा रही थी, इससे नुकसान उतना नहीं हुआ। एक्सीडेंट के बाद डिब्बे बिखर गए, जिससे ट्रेन रूट पर भी असर पड़ा और कई ट्रेनों को डाइवर्ट भी करना पड़ा, जबकि घायलों के इलाज में कोई दिक्कत ना हो इसके लिए स्वास्थ्य कर्मियों की टीम अस्पतालों के लिए रवाना कर दी गई। वहीं एनडीआरएफ की टीमों को घटनास्थल पर राहत और बचाव के लिए भेजा गया। तस्वीर भी आप देख रहे हैं, जलपाईगुड़ी पश्चिम बंगाल में ये घटना होती है जहां पर ट्रेन पूरी तरीके से डीरेल हो जाती है, पटरी से वो पलट जाती है, जिसके बाद की तस्वीर आप देख सकते हैं। वहां पर तुरंत एनडीआरएफ की टीम को तैनात किया गया, रेल कर्मचारियों की छुट्टी रद्द कर दी गई और तुरंत तमाम रेल कर्मचारी वहां पर मौके पर पहुंचे। फिलहाल आठ लोगों की मौत की खबर है, बयालीस ऐसे लोग हैं जो गंभीर रूप से घायल हैं और स्थानीय अस्पताल में उनको भर्ती भी करवा दिया गया है। पश्चिम बंगाल में ये रेल हादसा हुआ। खुद रेल मंत्री इस पूरी खबर पर अपनी नजर बनाए हुए हैं और ग्राफिक्स के जरिए आप देख सकते हैं, हम पूरे हादसे को आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं किस तरीके से ये कहा जा रहा था कि अचानक से इमरजेंसी ब्रेक लगा, लेकिन कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है और जैसे ही इमरजेंसी ब्रेक लगा उसके बाद आगे के जो चार डिब्बे हैं वो पूरी तरीके से किस तरीके से बेपटरी हो जाते हैं। तस्वीर आपके सामने है, ग्राफिक्स के जरिए हम आपको समझाने की भी कोशिश कर रहे हैं कि आखिर पूरा का पूरा जलपाईगुड़ी में जो रेल हादसा हुआ, हुआ कैसे।
हम जयपुर से हैं, कुचबिहार जा रहे थे।
अच्छा, क्या देखा आपने दीदी?
तो आप अचानक से गाड़ी ब्रेक मारे और सुबह गाड़ी पटरी से नीचे उतर गए और उसके बाद सारे सामान टूट के एक के ऊपर एक गिरने लगे। वो अंदर आदमी बहुत सारे फंस गए और वो हाथ वाथ तो दो मर भी गया, किसी का हाथ पैर टूट गए वहाँ पर अंदर। और मदद के लिए लोग आए तो मदद कर रहे हैं अभी।
अच्छा, बहुत लोग घायल हुए हैं ना?
बहुत सारे लोग घायल हो गए, जो आगे के जितनी भी बोगी है सब पीछे गए एक के साथ एक, तो नीचे सारे लोग दब गए अंदर, तो उनको बाहर निकलने के लिए लोग मदद कर रहे हैं अभी।
एस ट्वेल्व में था, उधर अचानक झटका लगा और बाकी उल्टी हो गया।
हाँ, ये ट्रेन कौन सा ट्रेन था?
ये गुवाहाटी एक्सप्रेस है।
कहाँ से कहाँ जाना था?
हमको जाना था ना न्यू जलपाईगुड़ी से बोंगाईगांव जाना था।
हाँ, तो कैजुअलिटी?
कैजुअलिटी भी दो चार डब्बा पूरा बुरी तरह से कैजुअलिटी हुआ है। दो चार डब्बा, पीछे वाला डब्बा, आगे में भी एक दो डब्बा।
हाँ, क्यों हुआ ये?
ओवर स्पीड होगा शायद।
एक्सीडेंट जो है, हम एस वन में थे, हमारा डिब्बा तो बच गया है, बाकी अचानक जब मैंने हम धक्का लगा तब हम देखे हैं हल्ला मच गया है, भागा दौड़ी हो गया है। तो नीचे उतर के देखा तो आगे का सारा डिब्बा आठ दस तो डिब्बा गिरा हुआ था और बाकी हालत ख़राब था।
और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव कोलकाता के लिए रवाना हो गए हैं, वहां से वो स्पेशल ट्रेन से सुबह घटनास्थल पर पहुंच जाएंगे।
बहुत ही ट्रेजिक दुर्घटना है। तुरंत रेस्क्यू एफर्ट्स हुए हैं। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कंप्लीट इसकी रेस्क्यू ऑपरेशंस की मॉनिटरिंग की है। मैं अभी एक्सीडेंट साइट के लिए निकल रहा हूँ। ऑलरेडी साइट पे एम्बुलेंसेज, रेस्क्यू टीम और एआरटी जो होती है वो, प्लस जनरल मैनेजर ने जो एक्सग्रेशिया रिलीफ होता है वो भी अनाउंस कर दिया है ऑलरेडी। हम पूरी कोशिश करेंगे कि पैसेंजर्स के प्रति जो हमारी ड्यूटी है वो निभाएं।
तो जलपाईगुड़ी पश्चिम बंगाल में ये बड़ा रे, रेल हादसा हो जाता है, जिसके बाद से वहां पर लगातार हड़कंप मचा हुआ है। तमाम स्थानीय लोग भी एनडीआरएफ की मदद करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। कल शाम पांच बजे के आसपास ये बड़ा रेल हादसा हो जाता है। देखिए, दो चीजें यहां पर हुई। जो चार डिब्बे, शुरुआती चार डिब्बे थे, वो पूरी तरीके से पलट गए। पलटना और डिरेल होना, यानी कि, और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, जलपाईगुड़ी ट्रेन हादसे पर जुड़ी हुई ये बड़ी अपडेट, बड़ी खबर। इमरजेंसी ब्रेक लगाने की वजह से पूरा का पूरा हादसा हुआ था। सूत्रों के हवाले से खबर सामने आ रही है। कहा जा रहा है कि इमरजेंसी ब्रेक लगाया गया था और उसकी वजह से पूरी की पूरी ट्रेन जो है वो बेपटरी हो जाती है, डिरेल हो जाती है, जिसके बाद शुरुआती चार डिब्बे जो हैं वो पूरी तरह से पलट जाते हैं। तस्वीर आपके सामने है, किस तरीके का यह हादसा हुआ होगा अंदाजा इन विजुअल्स के जरिए, इन दृश्यों के जरिए आप लगा सकते हैं। जलपाईगुड़ी पश्चिम बंगाल में यह हादसा हुआ, जहां पर बीकानेर से ये ट्रेन चली आ रही थी और गुवाहाटी इसको जाना था, लेकिन पश्चिम बंगाल में जब ये रुक ठहरी तब जलपाईगुड़ी में एक बड़ा रेल हादसा हो गया। इस बीच सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि ट्रेन में इमरजेंसी ब्रेक लगाने की वजह से डिब्बे पटरी से उतर गए। हालांकि अचानक ब्रेक क्यों लगाना पड़ा ये कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है और इस हादसे को लेकर उच्च स्तरीय जांच का आदेश भी दे दिया गया है, यानी कि जांच के बाद ही पता चल पाएगा कि आखिर किस वजह से इमरजेंसी ब्रेक लगाने की नौबत आई थी। वहीं हादसे की खबर मिलते ही पीएम मोदी ने रेल मंत्री से बात भी की और इस बारे में प्रधानमंत्री ने ट्वीट भी किया। उन्होंने लिखा, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से बात की और पश्चिम बंगाल में ट्रेन दुर्घटना की स्थिति की जानकारी ली। मेरी संवेदनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ हैं। घायल हुए लोग जल्द स्वस्थ हो जाएं। और इस हादसे के बाद रेलवे की तरफ से मृतकों के परिवार को पांच लाख मुआवजे देने का ऐलान किया गया है। इसके अलावा गंभीर रूप से घायल लोगों को एक लाख और दूसरे घायलों को पच्चीस हजार रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। रेलवे ने यात्रियों के परिजनों की मदद के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिए हैं। वहीं इस हादसे के बाद पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फोन पर बातचीत की, जिसके बाद पीएम मोदी ने उन्हें हर मुमकिन मदद करने का भरोसा दिया।